आज मैं बच्चों का favourite pizza बनाने जा रही हूँ। तो चलिए pizza बनाने में क्या-क्या मुश्किलें आती हैं वो आप लोग के साथ शेयर करूँगी। जब भी आप pizza बनाने जाएं तो एक वीडियो ये वाला देख लें, उसके बाद आपको समझ में आ जाए कि कौन सी प्रॉब्लम होती है। बाकी ऐसे कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं होती है, बस एक दो बातों को समझ लेंगे तो आपको pizza बनाने में कभी भी प्रॉब्लम नहीं हुआ। जो मेरे साथ होगा आपके साथ, जो मेरे साथ हुआ वो आपके साथ ना हो, इसीलिए मैं सोची कि आप क्यों ना आप लोग के साथ शेयर कर दूं। तो चलिए आज pizza बनाने जा रहे हैं। तो pizza के लिए सबसे पहले यहाँ पे मैं मैदा ले ली हूँ एक कटोरी के करीब, एक चम्मच ले ली हूँ बेकिंग सोडा और हाफ टी स्पून ले ली हूँ बेकिंग पाउडर। तो, तो दोनों चीज़ लेने के बाद इसमें डाला जाता है थोड़ा सा चीनी और थोड़ा सा नमक भी। तो यहाँ पे मैं ले ली हूँ नमक। अब इसको अच्छे से मिला लेंगे। पहले सभी चीज़ों को अच्छे से जब मिला लेंगे तो फिर इसका डो तैयार करेंगे। डो बहुत ही सॉफ्ट तैयार करना होता है, इसमें ज़रा सा भी हार्ड नहीं होना चाहिए, नहीं तो आपका pizza का बेस बहुत ज़्यादा हार्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं डो तैयार करने के लिए इंस्टेंट pizza बना रही हूँ। तो यहाँ पे डाल दी हूँ दही और दही से ही इसका डो तैयार होगा। अगर दही कम पड़ रहा है तो फिर आप इसमें हल्का पानी भी लेकर के मिला सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चार चम्मच के करीब दही ले ली हूँ और एक कटोरी के करीब मैदा था तो उसमें नहीं हो पाया, तो फिर मैं सोची ज़्यादा दही डालेंगे तो खट्टा होगा, इसलिए थोड़ा सा यहाँ पे पानी डाल दी। और पानी डालने के बाद इस तरीके से बिल्कुल गीला गीला पीला जितना होता है उतना उस तरीके का बना देना है, एकदम गीला। और बाद में धीरे धीरे डो तैयार हो जाएगा। अभी इसको गीला ही रखना है। इसमें चाहे तो थोड़ा सा तेल लेकर के और एक से दो चम्मच तेल भी डाल सकते हैं। मैं यहाँ पे नहीं डाली हूँ, बस इसको थोड़ा हल्का सा डाल करके भी ऊपर से चिकना करके रख दे रही हूँ। बाद में फिर इसका डो मिलाया जाएगा। तो अभी इसको रेस्ट करने के लिए छोड़ना होगा, कम से कम पंद्रह मिनट तक छोड़ देती हूँ। तब तक इधर तैयार कर लेती हूँ आगे का चीज़। तो चलिए अभी pizza सॉस बना लेते हैं, क्योंकि pizza सॉस तो आप ख़रीद के भी ला सकते हैं, लेकिन मैं सोची घर में ही pizza सॉस बना लिया जाए। उसके लिए आपको चाहिए कुछ चीज़ें जो अगर घर में रहेगा तो आप आराम से बना सकते हैं। ऐसे तो सब कुछ घर में ही रहता है, बस एक आध चीज़ बाहर से लाना होता है। तो यहाँ पे ऑरिगेनो और डालना होगा, वो अलग से लाना होगा। बाकी इसमें लहसुन, मिर्ची और ये चिली फ्लेक्स वगैरह तो घर में रहता ही है। तो बस वैसे ही मैं pizza को बना लूँगी, सॉरी pizza सॉस को बना लूँगी। तो इसको ढक दी हूँ वो थोड़ा सा उबलने के लिए। जब ये सॉफ्ट हो जाएगा तो उसको हम बनाएंगे आगे। अब यहाँ पे कॉर्न भी उबाल रहे हैं। इधर मेरा जो टमाटर था वो उबल चुका है। अब इसके छिलके हैं जो निकाल लेती हूँ। सारे स्किन को अच्छे से निकाल लेंगे। और चाहे तो इसे कद, मतलब कद्दूकस कर सकते थे पहले भी, नहीं तो फिर इसको अभी भी पीस सकते हैं मिक्सी में, लेकिन मैं यहाँ पे इसको चॉप कर ली हूँ। और फिर उसके बाद इसमें डाल दी हूँ सारे मसाले और लास्ट में डाली हूँ इसमें टमाटो सॉस। टमाटो सॉस से काफ़ी अच्छा स्वाद आ जाता है इसमें। तो लीजिए pizza सॉस बना करके रेडी कर ली हूँ। इसमें लहसुन और हरी मिर्ची भी डाली थी। तो अब यहाँ पे मैं कढ़ाई गरम कर रही हूँ क्योंकि कढ़ाई में ही Pizza बनने वाला है। तो कढ़ाई में हल्का सा नमक नीचे रख करके और स्टैंड रख करके उसको गरम करने के लिए छोड़ दिए हैं। अब यहाँ पे इस डो को तैयार कर रही हूँ। डो तैयार करते टाइम इसको ज़्यादा मतलब मसल मसल के पटक पटक करके इसको तैयार करना है। जितना ज़्यादा इसको मसलेंगे उतना अच्छा ये डो तैयार होगा। लेकिन ये गीला थोड़ा ज़्यादा रह है तो इस टाइम आपको क्या करना है, बहुत ज़्यादा गीला लगेगा, लगे कैसे इसका बनेगा। तो हल्का हल्का सा इसमें तेल हाथ में लगाना है और हल्का आटा भी आप ले सकते हैं, मतलब मैदा, और इस तरीके से आप डो को तैयार कर लीजिए। इसके बाद इसमें इस, इसको बेस हाथ से ही इस तरीके से बेल देंगे, बेलन से नहीं बेलेंगे, हाथ से ही, क्योंकि बहुत ज़्यादा सॉफ्ट रहता है, मुलायम रहता है, तो हाथ से आराम से हो जाता है। तो इस तरीके से फैला देंगे रोटी की तरह। यहीं पे मेरे से गलती हुई थी दोस्तों, वो गलती आपको बता देती हूँ। अभी तक का सबसे पहला गलती यही था कि ये जो बेस मैं बनाई हूँ ना, वो बहुत ज़्यादा मोटा बना दी थी। बिल्कुल पतली रोटी जैसे बनाते हैं ना, रोटी जैसा बनाना होता है। बाद में मेरे को समझ में आया जब मैं Pizza बना चुकी। तो यहाँ पे देखिए जितना पतला मैं बेली हूँ, फूलने के बाद ये बहुत मोटा नीचे से बेस तैयार हो जाता है। तो अगर पतला रोटी जैसा बेलेंगे ना तो वो भी आपको फूल करके अच्छा खासा मोटा हो जाता है। तो यह बात मेरे को जब बनाई तब पता चला, पहले से ये लोग कोई ऐसा नहीं बताते हैं कि कितना पतला उसको बेलना है। तो हम सोचे कि हल्का सा मोटा ही रहेगा तो ठीक रहेगा, तो मोटा छोड़ दी तो बहुत ज़्यादा मोटा हो गया। लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगी कि कितना मोटा इसका बेस हो गया था। तो अभी इसमें मैं रख दी हूँ और प्लेट भी काफ़ी छोटा था, थोड़ा बड़ा प्लेट लेते तो अच्छा रहता, छोटा प्लेट था इसलिए छोटा-छोटा Pizza बन के यहाँ पे रेडी हो रहा है। तो सारे चीज़ों को मैं यहाँ सब्ज़ी को सजा दी हूँ, ऊपर से चीज़ भी डाल दी हूँ। मोज़रेला चीज़ नहीं था मेरे पास, तो जो चीज़ लाए थे वही बन डाल दिए। और उसके बाद दूसरा Pizza भी इस तरीके से रेडी हो रहा है। अभी देखिए इसका बेस कितना पतला लग रहा है आपको, लेकिन जब ये पक के रेडी होता है तो बहुत ज़्यादा मोटा हो जाता है। तो यही मेरे से सबसे गलती हुई थी, जो आप लोगों से आप बनाएं घर में तो ये चीज़ का ध्यान रखें। तो चलिए Pizza बनाने के बाद बच्चे लोग तो काफ़ी खुश हुए, मेरा भी एक्सपीरियंस अच्छा रहा। तो फर्स्ट टाइम Pizza बनाई लेकिन अच्छा बना, आगे से बनाऊंगी तो इससे भी अच्छा बनेगा। तो इस तरीके से मैं वीडियो को शेयर की हूँ। वीडियो पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिए और घर में आप भी Pizza बना के खा सकते हैं, मैं ये आपको दावे के साथ कह सकती हूँ। तो बच्चों को बाहर का Pizza खिलाने से अच्छा है कि घर में खिलाइए और ढेर सारा चीज़ डाल के बनाइए और टेस्टी के टेस्टी तो लगेगा ही आपको, बाज़ार से कम टेस्टी नहीं लगता है। तो चलिए Pizza मेरा पक करके रेडी हो गया। अभी इसे कट करके दिखाते हैं कि कितना आ, मतलब अच्छा बना है और क्या प्रॉब्लम हुआ है। तो देखिए इस Pizza जो बड़े आराम से कट जा रहा है, बिल्कुल नीचे बिस्किट की तरह इसका बेस बन गया था, लेकिन इसका देखिए बेस कितना मोटा हो गया है। बस यही एक प्रॉब्लम हुआ था और बेस नीचे मोटा हो गया था, बाकी टेस्ट वगैरह सब अच्छा था। तो चलिए दोस्तों, वीडियो पसंद आया तो जल्दी से एक लाइक कर दीजिए। मिलते हैं आप लोगों से किसी और नेक्स्ट वीडियो में। बच्चा लोग को खास करके ज़्यादा पसंद आया, बच्चे के पापा को भी पसंद आया। तो चलिए, thank you, thanks for watching.